तो दोस्तों ये है Ibugesic Oral Suspension. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ये Ibugesic Oral Suspension जो है ये बच्चों को क्यों दिया जाता है, यानी क्या-क्या फ़ायदा होता है। और उसके अलावा भी इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे ये Ibugesic Oral Suspension दिन में कितनी मात्रा में देना चाहिए और इसे लेने की वजह से क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में इसके बारे में पूरी डिटेल्स में बात करेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो कि ये Ibugesic Oral Suspension के अंदर जो कंपोजिशन यानी जो सॉल्ट इसके अंदर है वो है आइबुप्रोफेन हंड्रेड एम जी दिया गया है। और दोस्तों अब सीधे मुद्दे पर बात करते हैं कि ये Ibugesic Oral Suspension बच्चों को क्यों दिया जाता है। तो देखिए दोस्तों ये इसके अंदर यानी Ibugesic Oral Suspension के अंदर जो आइबुप्रोफेन जो सॉल्ट है ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीपायरेटिक मेडिसिन है, यानी दर्द और बुखार को कम करने का काम करता है। बहुत सारे कारणों की वजह से अक्सर बच्चों के शरीर पर दर्द हो सकता है, चाहे वो किसी फुंसी फोड़े यानी बॉइल्स की वजह से हो सकता है, चोट की वजह से हो सकता है, दांत में भी दर्द हो सकता है, सर में दर्द हो सकता है, या फिर बुखार को कम करने का भी काम करता है ये Ibugesic Oral Suspension। तो इन सभी कंडीशन में ये Ibugesic Oral Suspension आप दे सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों अब बात करते हैं ये Ibugesic Oral Suspension की डोजेस के बारे में। तो दोस्तों ये Ibugesic Oral Suspension एक से दो साल बच्चों को आप 2.5 से लेकर 4 एम एल तक आप दे सकते हो और एक साल से नीचे बच्चों को आप 1 M L to, two point five M L तक आप इसे दे सकते हो। दिन में दो बार या फिर तीन बार दे सकते हो, ज़रूरत के मुताबिक ही आपको देना चाहिए। अगर दर्द कम हो गया है तो आप ये नहीं दे सकते हो। और हाँ, एक बात का ध्यान जरूर रखिए आप, क्योंकि ये एक एनाल्जेसिक है यानी एक पेन किलर है, तो इसे खाली पेट पर बिल्कुल भी बच्चों को ना दे, ठीक है। इस बात का ध्यान जरूर रखिए। उसके अलावा भी दोस्तों ये, अ, Ibugesic Oral Suspension लेने की वजह से ऐसा कोई मेजर साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपके बच्चे को कोई किडनी या फिर लीवर की कोई समस्या ना हो तो ऐसा कोई मेजर साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। आप निश्चिंत रूप से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं अगर ये सब प्रॉब्लम है तो अगर बच्चे को, ठीक है। तो दोस्तों I hope कि ये इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होगा। तो वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट पर जरूर बताइए। तो मिलते हैं अगले एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ।